जी हाँ, स्वागत है आप सभी का H L Tricky Gk channel पर। तो हम चर्चा करेंगे कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। जी हाँ, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय को कैसे पहचानें, किस शब्द में कृत प्रत्यय जुड़ा हुआ है, किस शब्द में तद्धित प्रत्यय जुड़ा हुआ है। इसके अलावा कृदंत शब्द किसे कहते हैं और तद्धितांत शब्द किसे कहते हैं और कैसे बनता है, इन तमाम प्रश्नों को जानने के लिए ये वीडियो अवश्य देखिए। जी हाँ, शब्द देखते ही आप पहचान जाएंगे कि इसमें कृत प्रत्यय है और इसमें तद्धित प्रत्यय है। जी हाँ, शुरू से अंत तक ये वीडियो देखिए। आइए चर्चा करते हैं। सबसे पहले कृत प्रत्यय किसे कहते हैं ये जान लेते हैं। जी हाँ, कृत प्रत्यय क्रिया के साथ जुड़ता है। क्रिया के मूल शब्द में क्या जुड़ता है? कृत प्रत्यय। पहले ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं ताकि बहुत आसानी से हम लोग समझ सकें। तद्धित प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के साथ जुड़ते हैं। तो तद्धित प्रत्यय किसके साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के साथ। कृत प्रत्यय किसके साथ जुड़ते हैं? क्रिया के साथ जुड़ते हैं। क्रिया के मूल शब्द में जुड़ते हैं कृत प्रत्यय। तो ये है इसका कॉन्सेप्ट। अब आइए देखते हैं खिलौना, लेखक, अमावट, लुटेरा, कमाऊ, सपोला, ममेरा, कलूटा, उठक, धड़कन, मुझसा, पांचवा। ये जो शब्द दिए गए हैं इनमें शब्दों में किसमें कृत प्रत्यय है, किसमें तद्धित प्रत्यय है और कैसे कृदंत शब्द बनता है और कैसे तद्धितांत शब्द बनता है। जी हाँ, इसमें पहला पॉइंट है खिलौना। देखिए ये जो खिलौना शब्द है इसको कैसे पहचाने कि ये कृत प्रत्यय है या तद्धित प्रत्यय है। तो इसको जानने के लिए करना क्या होगा आपको, सबसे पहले खिलौने का जो मूल शब्द है उसको पहचान लेते हैं। आइए प्रैक्टिस करते हैं। जी हाँ, देखिए यहाँ से पहला शब्द क्या था? खिलौना। तो सबसे पहले हम खिलौना को देखेंगे कि कौन सा इसमें प्रत्यय है। जी हाँ, खिलौने का मूल शब्द क्या होगा? खेल। खिलौने का मूल शब्द क्या होगा? खेल। और इसका जो प्रत्यय बनेगा औना। तो खिलौने को जानने के लिए कि कृत प्रत्यय या तद्धित प्रत्यय है, इसके लिए करना क्या होगा? खिलौने का मूल शब्द क्या होगा? खेल। खेल मूल शब्द होगा और जो औना शब्द है ये होगा प्रत्यय। अभी ये नहीं पता चल पा रहा कि कौन सा प्रत्यय है। इसको जानने के लिए करना क्या होगा, जो ये मूल शब्द है जो खेल, अभी जो खेल शब्द है इसको लिखते हैं अलग समझने के लिए, खेल। अब ये मूल शब्द क्रिया है, संज्ञा है, सर्वनाम है या विशेषण है, इसको जानने के लिए करेंगे क्या, इसमें ना जोड़ देंगे, ना। अब बन गया क्या? खेलना। क्या ना जोड़ देने से इसमें क्रिया का रूप धारण कर लिया इस शब्द ने? जी हाँ, खेलना कोई क्रिया होती है या नहीं? खेलना क्रिया होती है। जी हाँ, तो खेलना क्या है? एक क्रिया है। अब ये जो मूल शब्द है ये क्या होगा? ये धातु होगा।
धातु किसे कहते हैं? जैसे चलना में चल धातु है, पढ़ना में पढ़ धातु है, लिखना में लिख धातु है। कैसे पता चलेगा? इसमें ना जोड़ने पर, किसी भी मूल धातु में ना जोड़ने पर अगर क्रिया का रूप धारण करता है तो वो शब्द जो है क्रिया का रूप धारण करता तो वो शब्द मूल धातु यानी धातु कहलाएगा। तो यहाँ पर जो ये प्रत्यय है वो किसमें जुड़ा हुआ है? वो प्रत्यय जो है धातु में जुड़ा हुआ है। ये जो औना प्रत्यय आप देख रहे हैं ये किसमें जुड़ा हुआ है? ये मूल धातु में, क्रिया के मूल धातु में जुड़ा हुआ है। तो ये जो प्रत्यय होगा ये होगा कृत प्रत्यय। क्यों होगा? कृत प्रत्यय किसे कहते हैं? कृत प्रत्यय उसे कहते हैं जब क्रिया, जो प्रत्यय क्रिया के मूल धातु में जुड़ती है उसे कहते हैं कृत प्रत्यय। अब देखिएगा, अब बना मूल धातु और प्रत्यय, ये जुड़ करके क्या बनेगा? खिलौना। अब ये जो खिलौना शब्द बना, ये जो खिलौना शब्द ही क्या है? यही शब्द कृदंत शब्द है। अब बताइए कृदंत शब्द किसे कहते हैं? तो कृदंत शब्द उसे कहते हैं जो प्रत्यय क्रिया के मूल रूप में जुड़ता है और जुड़ने के बाद जो शब्द बनता है उसे कहते हैं कृदंत शब्द, या कह सकते हैं धातु प्लस प्रत्यय जुड़ करके जो बना शब्द है वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा कृदंत शब्द। अब देखते हैं दूसरा, दूसरा क्या है? लेखक। लेखक कृत प्रत्यय या तद्धित प्रत्यय, इसको जानने के लिए फिर वही करना होगा। क्या करना है इसको देखिए। अब लेखक का मूल शब्द क्या होगा? लिख। लिख मूल शब्द होगा और जो अक होगा वो होगा प्रत्यय। लिख मूल शब्द है। अभी ये नहीं पता चल पा रहा है कि जो लिख मूल शब्द क्रिया है या संज्ञा है। अक प्रत्यय है। प्रत्यय ये नहीं समझ में आ रहा कि ये प्रत्यय कौन सा प्रत्यय है, तद्धित प्रत्यय होगा या फिर कृत प्रत्यय होगा। इसको जानने के लिए क्या करना होगा? लिख, लिख को अलग लिखते हैं। इसको जानने के लिए इसमें हम ना जोड़ देंगे तो बन गया क्या? लिखना। लिखना क्या कोई क्रिया है? जी हाँ, लिखना क्रिया होती है। तो जो, जो लिख जो मूल धातु है, ये मूल शब्द है, वो क्या होगा? ये धातु होगा, संज्ञा नहीं होगा, क्योंकि इसके मूल शब्द में ना जोड़ने पर क्रिया का रूप धारण कर लेता है, इसलिए ये शब्द क्या होगा? ये धातु होगा। तो यहाँ पे जो ये प्रत्यय अक जुड़ा हुआ है, लिख प्लस अक में जो अक प्रत्यय है वो कौन सा प्रत्यय होगा? ये होगा कृत प्रत्यय। क्यों होगा? क्योंकि ये जो प्रत्यय है वो किसमें जुड़ा हुआ? क्रिया के मूल रूप में यानी धातु में जुड़ा है, इसलिए अक क्या होगा? ये कृत प्रत्यय होगा। अब इससे शब्द बनेगा क्या? लेखक। अब ये जो लेखक शब्द है ये कौन सा शब्द होगा? इसी को कहते हैं कृदंत शब्द।
कृदंत शब्द किसे कहते हैं? कृदंत शब्द उसे कहते हैं जब प्रत्यय और जो मूल धातु है जुड़ करके जो शब्द बनता है उसी को कहते हैं कृदंत शब्द। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, अमावट। जी हाँ, अब ये देखना है जो अमावट शब्द है, जी हाँ, अमावट जो शब्द है वो कौन सा प्रत्यय होगा, इसको जानने के लिए आइए इसको भी देखते हैं। अमावट का सबसे पहले तो मूल शब्द क्या होगा? अमावट का मूल शब्द होगा आम, और इसका जो प्रत्यय होगा आवट। आम मूल शब्द है। अभी ये नहीं समझ में आ रहा कि जो आम है वो संज्ञा है या सर्वनाम है या क्रिया है या विशेषण है। आवट प्रत्यय है। अभी ये भी नहीं पता चल पा रहा कि कौन सा प्रत्यय होगा, क्योंकि जब तक मूल शब्द नहीं पता चलेगा कि संज्ञा है या क्रिया है तब तक प्रत्यय नहीं पता चल पाएगा कि कौन सा प्रत्यय है। आम को लिखते हैं अलग, इसको करना बहुत जरूरी है, नहीं तो गलती हो सकती है। आम लिखा, इसमें ना जोड़ते हैं आमना। अब आप ये बताइए, आमना कोई क्रिया होती है? आमना कोई क्रिया नहीं होती, अर्थात ये जो मूल शब्द जो है वो क्या है? ये है संज्ञा। ये जो प्रत्यय जुड़ा है किसमें जुड़ा हुआ है? ये संज्ञा में जुड़ा हुआ है। तो जो प्रत्यय संज्ञा में जुड़ेगा उस शब्द को कहेंगे, उस प्रत्यय को कहेंगे तद्धित प्रत्यय। तद्धित प्रत्यय किसे कहते हैं? तद्धित प्रत्यय संज्ञा में जुड़ता है। तो यहाँ पर ये प्रत्यय हो गया तद्धित प्रत्यय। इसके अलावा आम से क्या बनेगा? अमावट। अमावट ये जो शब्द बन गया, संज्ञा प्लस प्रत्यय जो मिल करके जो शब्द बना अमावट, ये क्या है? तद्धितांत शब्द इसको कहते हैं। क्या कहते हैं? तद्धितांत शब्द इसी को कहते हैं। तद्धितांत शब्द किसे कहते हैं? जो प्रत्यय संज्ञा में जुड़ता है और जुड़ने के बाद जो शब्द बनता है उसी को कहते हैं तद्धितांत शब्द। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, लुटेरा। जी हाँ, आप भी लगातार अभ्यास कर सकते हैं। अब आपको ये बताना कि लुटेरा में, लुटेरा में जो है तद्धित प्रत्यय है या फिर कृत प्रत्यय है, इसको जानने के लिए आइए अभ्यास करें। जी हाँ, लुटेरा, लुटेरा का मूल शब्द पहले पहचानिए। लुटेरा का जो मूल शब्द होगा लूट, क्या होगा? लूट। और इसमें जो एरा होगा वो हो जाएगा प्रत्यय। ठीक है, लूट मूल शब्द है, इसमें कोई शक नहीं। और जो एरा है ये है प्रत्यय। अभी ये नहीं पता चल पा रहा कि लुटेरा में जो एरा प्रत्यय है वो कैसा प्रत्यय होगा। अब देखिएगा, इसको जानने के लिए करना क्या होगा, लिखते हैं लूट अलग और इसमें जोड़ देते हैं ना, लूटना। क्या लूटना कोई क्रिया होती है? जी हाँ, लूटना क्रिया होती है। यानी कि जो मूल शब्द है ये है धातु, धातु यानी कि ना जोड़ने पर क्रिया का रूप धारण कर लेता है। तो यानी कि जो लूट शब्द है वो धातु शब्द है, जो प्रत्यय जुड़ा हुआ है, किसमें जुड़ा हुआ है? वो क्रिया के मूल रूप में जुड़ा हुआ है। इसीलिए यहाँ पर कौन सा प्रत्यय होगा? ये, ये कृत प्रत्यय होगा। कौन सा प्रत्यय होगा? ये कृत प्रत्यय होगा। और लूट, लूट धातु प्लस प्रत्यय मिल करके क्या बनेगा? लुटेरा।
अभी जो लुटेरा शब्द होगा ये हो जाएगा कृदंत शब्द। कृदंत शब्द उसे कहते हैं, किसे कहते हैं? जिसमें जो प्रत्यय होता है, जो प्रत्यय क्रिया के मूल रूप में जुड़ता है, जुड़ने के बाद जो शब्द बनता है उसी को बोलते हैं कृदंत शब्द। अब बात करते हैं, देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट क्या है, कमाऊ। जी हाँ, लगातार आप भी गेस कर सकते हैं, कमाऊ। कमाऊ का मूल शब्द क्या होगा? कमाऊ का मूल शब्द हो जाएगा, यहाँ देख लेते हैं, कमाऊ का मूल शब्द होगा कमा, और इसमें बड़ा उ जो है ये है प्रत्यय। अब ये देखिएगा कमा जो है क्या है, ये मूल शब्द है, और जो उ है ये प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है अभी नहीं पता चलेगा। अब इसका जो मूल शब्द है इसमें अब पता करना होगा, कमा में हम जोड़ते हैं ना, कमाना। कमाना क्या कोई शब्द होता है क्रिया? जी हाँ, कमाना क्रिया शब्द है, यानी कि जो वो प्रत्यय जुड़ा है वो कमा यानी कि मूल शब्द यानी धातु में जुड़ा हुआ है। तो जो प्रत्यय धातु में जुड़ता है उसे क्या कहते हैं? उसको कहते हैं कृत प्रत्यय। अब इससे शब्द क्या बनेगा? कमाऊ। अभी जो कमाऊ शब्द है इसी को क्या कहेंगे? इसी को कहेंगे कृदंत शब्द। कृदंत शब्द किसे कहते हैं? कृदंत शब्द उसे कहते हैं जो प्रत्यय क्रिया के मूल रूप में जुड़ते हैं और जुड़ने के बाद जो शब्द बनता है उसी को कहते हैं कृदंत शब्द। ऐसे ये भी कर सकते हैं सपोला। सपोला कौन सा शब्द होगा? सपोला कृत प्रत्यय होगा या तद्धित प्रत्यय होगा? जी हाँ, सपोला जो है इसको पता करने के लिए सांप, सांप प्लस ओला ये हो जाएगा सांप, ये हो जाएगा संज्ञा। ये जो शब्द मूल शब्द है, क्योंकि सांपना कोई क्रिया होती नहीं है तो ये मूल शब्द संज्ञा हो जाएगा, ओला हो जाएगा प्रत्यय। अब जो प्रत्यय संज्ञा में जुड़ता है उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे तद्धित प्रत्यय। जी हाँ, अब देखिएगा इसमें और एक देख लेते हैं, कलूटा लिखा क्या हुआ है? कलूटा लिखा हुआ है। कलूटा में कौन सा प्रत्यय होगा? जी हाँ, आइए अभ्यास करें। जी हाँ, कलूटा का जो मूल शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा काला, काला, और जो कलूटा और इसमें जो हो जाएगा टा प्रत्यय, ठीक है ना। काला ये मूल शब्द है और टा होगा इसका प्रत्यय। चलो ठीक है, ये हो गया। अभी जो मूल शब्द है ये संज्ञा है या सर्वनाम है या विशेषण है या क्रिया है, क्या है, इसको जानने के लिए काला लिखते हैं। काला, काला में ना जोड़ देते हैं, कलाना लिखा होगा। कलाना कोई क्रिया होती है? कलाना कोई क्रिया नहीं होती। काला जो है एक विशेषण शब्द है, तो यहाँ पर समझ लीजिए क्या है, ये विशेषण शब्द है। अब जो प्रत्यय विशेषण में जुड़ेगा उसे क्या कहते हैं? यहाँ पर देख लीजिए, जो शब्द विशेष, जो प्रत्यय विशेषण में जुड़ेगा उसे तद्धित प्रत्यय कहेंगे। तो यानी जो टा शब्द है वो कौन सा शब्द है? ये हो जाएगा तद्धित प्रत्यय।
अब इससे जो शब्द बनेगा कलूटा, कलूटा जो शब्द बनेगा ये इसको क्या कहेंगे? यही है तद्धितांत शब्द। तद्धितांत शब्द किसे कहते हैं? जो प्रत्यय, जो प्रत्यय विशेषण में जुड़ता है और जुड़ने के बाद जो शब्द बनता है उसको क्या कहेंगे? तद्धितांत शब्द कहेंगे। जी हाँ, एक और देख लीजिए, इसमें से कोई एक और देख लेते हैं, जैसे धड़कन, इसको आइए चेक करते हैं ये क्या है। धड़कन तद्धित प्रत्यय या कृत प्रत्यय है? जी हाँ, आइए देखिए धड़कन का मूल शब्द क्या होगा? धड़क, और धड़क प्लस ना, जो धड़क होगा ये मूल शब्द है और मूल शब्द ये है, उसके अलावा जो ना है ये है प्रत्यय। नहीं पता चल पा रहा कौन सा प्रत्यय है। अब इसको जानने के लिए क्या करना होगा, धड़क लिख देते हैं ना, धड़कना। धड़कना क्या कोई क्रिया होती है? जी हाँ, धड़कना क्रिया होती है, यानी जो प्रत्यय जुड़ा है क्रिया के मूल शब्द में जुड़ा है, यानी कि धातु में जुड़ा हुआ है। तो इसलिए जो ये प्रत्यय होगा क्या होगा? ये कृत प्रत्यय होगा। और जो ये बनेगा धड़कन, धड़कन जो शब्द बनेगा ये बन जाएगा कृदंत शब्द। ये है तरीका इसको पहचानने का, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय को पहचानने का ये तरीका है। इसके अलावा आप और भी अभ्यास कर सकते हैं। जैसे ममेरा लिखा हुआ है, ममेरा का मूल शब्द क्या होगा? मामा, और इसमें जो प्रत्यय होगा एरा, तो कौन सा प्रत्यय होगा इसमें? इसमें मामा जो है संज्ञा हो जाएगा, जो एरा प्रत्यय है वो हो जाएगा तद्धित प्रत्यय, और मामा जो है मूल शब्द हो जाएगा। इसके अलावा जैसे उठक, उठक का जो मूल शब्द क्या बनेगा? उठ। अब उठ में ना जोड़िए उठना, यानी कि जो उठ है, ये जो उठ है ये क्रिया का मूल रूप है, यानी धातु है, और इसमें जो का है वो प्रत्यय है, यानी ये कृदंत शब्द बन जाएगा। ठीक है ना। जैसे लिखा हुआ मुझसा, मुझसा कौन सा प्रत्यय होगा? मुझ ये सर्वनाम है और सा जो है प्रत्यय है। अभी जो सा प्रत्यय है ये होगा तद्धित प्रत्यय, और जो मुझ होगा ये होगा सर्वनाम। अब देखिएगा तद्धित प्रत्यय किसके साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के साथ। अब ये जो सा है प्रत्यय कौन सा प्रत्यय होगा? ये होगा तद्धित प्रत्यय। क्यों होगा? क्योंकि जो सा जुड़ा हुआ है ये सर्वनाम में जुड़ा हुआ है, तो जो प्रत्यय सर्वनाम के साथ जुड़ते हैं उन्हें कहते हैं तद्धित प्रत्यय। और जो ये पूरा शब्द बना हुआ है, ये जो पूरा शब्द है ये है तद्धितांत शब्द। तद्धितांत शब्द किसे कहते हैं? जो प्रत्यय संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के साथ जुड़ करके जो शब्द बनते हैं उसे कहते हैं तद्धितांत शब्द। ये भी, भी ये भी पांचवा भी तद्धितांत शब्द है। तद्धितांत शब्द किसे कहते हैं? इसमें जो वा है ये प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय होगा? ये तद्धित प्रत्यय होगा। क्यों? क्योंकि जो पांच है ये क्या है? पांच है विशेषण है। पांच क्या है? ये विशेषण है। और ये प्रत्यय किसमें जुड़ा हुआ है? विशेषण में जुड़ा हुआ है। तो इसलिए ये क्या बनेगा? पांचवा क्या है? ये तद्धितांत शब्द है। और जो वाह है ये है तद्धित प्रत्यय। पांच मूल शब्द है, मूल शब्द विशेषण होगा। तो जो प्रत्यय विशेषण के साथ जुड़ते हैं और जुड़ने के बाद में जो शब्द बनते हैं उसी को बोलते हैं तद्धितांत शब्द। तो ये थी कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय को पहचानने की बहुत ही रोचक ट्रिक। हमारे वीडियोज अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट्स करके हौसले को ज़रूर बढ़ाइएगा। धन्यवाद।